वेले आम इंप दियेकरे चप्टर नूम्मर वन से, चप्टर नूमर वन Classification and Residencial Status of Company and Tax Planning और उसमें से इंप क्वेशिए ए, फस्क्वेशिए Residencial Status of Company Explain the Residencial Status of Company Company नो रेथान नो रजो First Question उसमें से, Residencial Status of Company Company नो रेथान नो रजो Second Question, Chapter 1 में से, Second Question क्लासिटिकेशन अब कंपनी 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 तो यह तीन टॉपिक जो थे वह चेप्टर वन में से अब अमबात कर रहें चेप्टर नमबर टू कैपिटल स्ट्चर एंड टेक्स प्लानिंग मुरी मार्कों ने करा हो जाए उसमें से थीरी का एक क्वेश्चन है और वो क्वेश्चन है मुरी मार्कानी रचिना वक्ते मजरें मढता खरचाओ और इसमें से जो IMP questions है वो questions English Medium और Gujarati Medium में अलगए अलगए मतलब question एक है अपर उसमें फ्वेश्चन के नमर से अलगए सबसर प्यादा इंग्लिश मीडियोम की बाहर कर रहा हूं तो इंग्लिश मीडियोम में question number 11, 12, or 13 question 11, question 12, question 13 और गुजराजी मीडियोम में गुजराजी मीडियोम मां डाखला number 12, 13, 14 बाहर, 13, 14 आप अत्रोंतर दाखला IMD जे चट्रा number 2 माद है Now, chapter number 3 अब उसमें से आई अब बेजिकली उसमें थियरी भी है सां दिये तो अगर आप सांग रहो तो संग के साथ सा थियरी आपको इंक्लूड कद्मी पड़ेगी तो मैं उसमें एक थियरी का कुशण दे रहा हूं और थियरी का कुशण भई है और उसमें से IMP, जो सारे LSS ने लिए मैंने बद्दा उधाराण लिजेलाशन और उधाराण शेट, LSS नम्मर वान, टू, फॉर, फाइव, शिक्स, एट, वान, टू, तो यह था यूनिट वन का IMP, यह साना मिला के एक क्वेशन बनेगा आपका, एक क्वेशन दस दस नम्मर का हो सकता है, एक क्वेशन वन, उसमें दो क्वेशन दे सकते हैं, तैन, तैन, उसमें फिर भी एड कर सकते हैं, बड़ यह सब मिला के एक क्वेशन बनेगा आपका, यह था यूनि बिट्टू जो आपका वो चक्र नम्मर फॉर्मे से आएगा, GST इंट्रॉक्शन और देफिनिशन तो अब उसके लिए आएंग भी, क्वेश्चन नम्मर वन, कॉंसेप्ट अब GST, GST नो क्या है, सेकंड, फिर्फिटर्स अब GST, GST नी विशेश ताओ, GST नी विशेश ताओ, फिर्फिटर्स अब GST, GST ना लाबो, मैंने तिन क्वेश्चन बता है आपको, तो यह डेफिनेशन कॉंपन सी हैं, वैसे तो बहुत सारी डेफिनेशन हैं, बट उसमें से मैं आपको मोस्ट टाम भी डेफिनेशन बता रहा हूं, फिर्स डेफिनेशन सापको तियार करना है, फिर्स है, टोटल टन ओवर, कॉल टन ओवर, सेकंड, बिदनेश, धंडो, थर्ड, कैपितल गुड्स, मुरी वस्तुओ, कैपितल गुड्स, मुरी वस्तुओ, पॉर्ड, सर्विसेज, सेवाव, 5, गुड्स, वस्तुओ, 6, मिश्च सप्लाई, मिश्च पूर्टी, उसके बार, इन्पुट टैक्स, निर्विस्ट वेरो, इन्पुट टैक्स, रिवस चार्ज, वर्टो चार्ज, तो यह थी डाफिनेशन जो मोस्ट रांगी थी यूनिक टॉमने से अब इसमें से एक क्वेशन बनेगा आपका पुरा अब हम बात करते हैं यूनिक 3 में तो यूनिक 3 जो है आपका वो है चेप्टर नूमबर आपका फाइव जनरल इंफोमेशन एबाउट जी एस्ट अब इस सुर्ड सबनिक 2 जी ली यून ओन्य है उन्यू है आपका तॉमनें पुरा,इस पॉराइव ज्यो यूनिक 4 चैप्ञ सब्रे स्ब केस्ट इसुमनें जी आफ मंदी, मूनिक 5 चैप्समि relax,चैप अंद स्ब केस्ट का दिश으면,चैप6,जिए। छंट cion इट का। सर्ड आपका Central Board of Excise and Custom, CBEC, Central Board of Excise and Custom, CBEC, Central Board of Excise and Custom निंभूगी का, and fourth question, question number four, GST rate, GST rate, GST नो दा, तो ये था आपका question number three, unit number three, और chapter number five का most आयंकी, अब, last topic पे जाए, unit number four, chapter number six, मतलब आपका question number four, चार question जो है, उसमें से first question है, वो one, two, three chapter में से आएगा, second question जो है, वो chapter number four में से आएगा, third question, chapter five में से, और fourth question जो है, वो chapter number six में से आएगा, chapter number six है, आपका supply of goods and services, वस्तो होजे सेवा पूल, अब उसमें जो आएएँपी question है, वो input tax credit, निर्विस्ट वेरा जमारकम, input tax credit, निर्विस्ट वेरा जमारकम ये तियरी है, और उसमें से some जो है most IMP, वो में बता रहाऊ, question number eight, question number nine, question number ten, question number eleven, or question number twelve, repeat करों, question number eight, nine, ten, eleven or twelve, कि मुस्तों निर्विस्टाइएण ऑना है,